मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और इस चैनल के माध्यम से मैं प्रयास कर रहा हूँ किसानों तक सही जानकारी पहुँचे ताकि उसका लाभ वो अपनी खेती में ले सकें। इसके लिए मैंने अपने इस चैनल में एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है कृषि किसान, जिसमें मैं हिंदी में चर्चा करता हूँ। तो हिंदी में चर्चा के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट को देखिए, उससे आपको अच्छी जानकारी मिलेगी और उसका लाभ आप अपनी खेती में कर सकते हैं। आज जो मैं चर्चा करना चाहता हूँ वो ये है कि गेहूँ में हम पहली सिंचाई CRI stage पर करते हैं और ये बात लगभग सभी लोग जानते ही हैं कि CRI stage बहुत महत्वपूर्ण है। इस पे मैं एक वीडियो पहले भी बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को देख सकते हैं इस कृषि किसान प्लेलिस्ट में जाकर के कि क्यों इतनी महत्वपूर्ण अवस्था है और इस पे सिंचाई करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। और ये अवस्था बुआई के 20 से 25 दिन बाद आ जाती है अगर हमने समय से बुआई करी है तो। और अगर बुआई में देरी हुई है, दिसंबर में बुआई करी है, तो ये अवस्था 25 से 30 दिन बाद आती है। तो मतलब ये है कि हमको पानी शुरू की अवस्था में देना होता है। उस समय पौधे छोटे रहते हैं, 3 या 4 पत्तियां ही उसमें रहती हैं, पौधा बहुत छोटा रहता है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण अवस्था है। और यह अक्सर देखने में आता है कि जब हम ये पहली सिंचाई करते हैं गेहूं में तो गेहूं पीला पड़ जाता है और ये पीलेपन के कारण गेहूं की बढ़वार नहीं हो पाती और उसका असर फिर कल्ले निकलने पे होता है, पौधे की लंबाई बढ़ने पे होता है, उसकी बालियों पर उसका प्रभाव आता है। कुल मिलाकर के उपज कम हो जाती है। तो जितने दिनों तक पौधे पीले रहेंगे उतनी हमारी उपज में कमी रहती है। तो पहली बात तो यह है कि ये पीलापन आना नहीं चाहिए और अगर आता है तो क्या कारण है और आ गया है तो हम इससे कैसे बच सकते हैं, आज मैं इसी बात पर चर्चा करूंगा। देखिए, जो पहली सिंचाई है वो 25 से 30 दिन पर हो रही है, पौधे छोटे हैं। तो जो पहला कारण जो ये होता है सिंचाई के बाद पीलापन आने का कि हम बहुत ज़्यादा सिंचाई कर देते हैं। अगर भारी मिट्टी है, भारी मिट्टी से मतलब यह है जिसमें क्ले बहुत ज़्यादा है, तो जब भारी मिट्टी होती है और उसमें हम जब सिंचाई करते हैं तो देखिए शुरू में क्या होता है, भारी मिट्टी में पानी धीरे-धीरे नीचे जाता है, लेकिन जब मिट्टी पानी सोख लेती है तो वो पानी उसके मिट्टी के कणों के साथ बंधा रहता है, जबकि हल्की मिट्टी में पानी नीचे चला जाता है, गहराई तक चला जाता है। भारी मिट्टी में पानी बहुत गहराई तक नहीं जाता है और मिट्टी के साथ वो बंधा रहता है। तो पानी जब धीरे-धीरे जाता है तो हम पानी ज़्यादा देर तक लगाते हैं, हमें लगता है कि पानी जा नहीं रहा है तो हम ज़्यादा देर तक लगा देते हैं पानी, और पानी फिर जब धीरे-धीरे नीचे जाता है तो मिट्टी के कणों में आ जाता है और ये पूरा पानी जो है फिर जड़ क्षेत्र में रहता है। अब जब ये पूरा पानी जड़ क्षेत्र में रहेगा तो क्या होगा कि वहाँ की वायु निकल जाएगी, ऑक्सीजन नहीं रहेगी और फिर जड़ों को हवा नहीं मिलेगी। इसको मैं आपको एक चित्र के माध्यम से समझाने का प्रयास करता हूँ कि मान लीजिए कि ये अभी हमारा गेहूं का पौधा है और ये अभी CRI stage पे है और इसकी जड़ें अभी यहाँ से निकलनी शुरू होंगी। अभी तो ये बीज होगा, इसकी छोटी-छोटी अभी सेमिनल रूट्स होंगी इसके अंदर, और यहाँ से फिर जो ये CRI stage होती है, क्राउन रूट होता है, यहाँ से जड़ें निकलनी शुरू होती हैं।
तो ये अवस्था ये अवस्था है सीआरआई स्टेज। और इस पे क्या हुआ, हमने पानी बहुत दे दिया। हम अधिकतर पानी दे देखते हैं कि खेत में कितना ऊपर तक पानी आ गया है। तो ऊपर तक पानी तो तब आएगा जब नीचे पूरा भरा होगा। तो जब नीचे तक पानी चला जाता है तो ये पानी जो है ऊपर नीचे सब भरा रह जाता है। तो अब क्या है, ये देखिए पूरा जो पानी लगाया हमने और भारी मिट्टी है, तो क्या होगा कि ये पानी इसी में बना रहेगा। अब ये जो ऊपर का पानी था ये भी धीरे धीरे कहाँ आएगा, नीचे आ जाएगा। तो अब ये सारा पानी आके कहाँ हो गया, जड़ क्षेत्र में भर गया। अब इसकी दो मुख्य जड़ें हो रही हैं। एक तो जो पहले शुरू में बीज के साथ जुड़ी हुई थी जिसको हम सेमिनल रूट कहते हैं, वो भी पानी में डूबी हुई है। और यहाँ से जो जड़ें निकलनी शुरू होती है क्राउन रूट से, वो भी पानी में डूब गई है। यहाँ से कल्ले निकलने शुरू होते हैं इस क्राउन रूट से ही, वो भी सब कहाँ डूबे हैं, पानी में डूबे हुए हैं। तो अब देखिए जब पूरा पानी है और हमें तो लग रहा है शायद पानी अब हमें तो ऊपर नजर नहीं आ रहा जमीन में, लेकिन भारी मिट्टी जो क्ले होती है उसके अंदर ये गुण होता है कि वो पानी को बांध के रखती है और पानी को नीचे नहीं जाने देती है। तो पानी नीचे भी नहीं जा रहा है, तो अब पानी इसके अंदर बना हुआ है। फिर जब 20-25 दिन बाद ठंड हो जाती है, क्योंकि बुआई हम नवंबर में करते हैं, जब पहली सिंचाई करते हैं उसमें तक ठंड हो जाती है, तो पानी जो वाष्पीकरण के द्वारा उड़ता है, इवापोरेशन के द्वारा, उसके उड़ने की दर भी क्या होती है, कम होती है। तो अब पानी या तो नीचे जाता, उससे कमी आती पानी की, या पानी ऊपर जाता, इससे पानी की कमी आती, या पौधा इस पानी को ले लेता। तो तीन तरीके से पानी यूज हो सकता है कि या तो जमीन के बिल्कुल नीचे चला जाए, या गर्मी के साथ उड़कर ऊपर चला जाए, या पौधे उसका अवशोषण कर लें। अब नीचे इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि मिट्टी भारी है, उड़ इसलिए नहीं रहा क्योंकि जाड़ा है, ठंड है, तापमान कम है। पौधा इसलिए नहीं ले पा रहा, एक तो पौधा बहुत छोटा है, उसको लेने की जितनी आवश्यकता है उससे ज्यादा पानी आ गया है। दूसरा, जब इसके अंदर वायु है ही नहीं तो ये श्वसन नहीं कर पा रही है जड़ें, तो अपने कारण से नहीं ले पा रही। तो पौधे के पानी ना लेने के दो कारण हो गए, एक तो पौधे की आवश्यकता से अधिक पानी हो गया, छोटा पौधा है, कम आवश्यकता है, पानी हमने ज्यादा दे दिया। जड़ें अपना काम सही ढंग से नहीं कर पा रही हैं क्योंकि वो पानी के अंदर डूबी हुई है, हवा वहां क्या है, कम है, हवा वायु संचार बहुत कम है। तो ये पौधा क्या होगा, अब जब इसका काम करना बंद हो जाएगा, पानी का शोषण भी नहीं कर पाएगा, पोषक तत्व का शोषण नहीं कर पाएगा, तो क्या होगा कि ये इसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया रुक जाएगी। जब प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, तो क्लोरोफिल नहीं बनेगा। अब क्लोरोफिल नहीं बनेगा और क्लोरोफिल के कारण ही क्या होती हैं, पत्तियां हरी होती हैं। क्लोरोफिल नहीं बनेगा तो ये पत्तियां कैसी हो जाएंगी, पीली हो जाएंगी। अब क्लोरोफिल नहीं बन रहा है, फोटोसिंथेसिस नहीं, प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं हो रही है, तो इसके अंदर सूक्ष्म पदार्थ जो ड्राई मैटर नहीं बनेंगे, तो पौधे की बढ़वार नहीं होगी। पौधे की बढ़वार ना तो पत्तियों से होगी, ना यहाँ से कल्ले निकलेंगे, ना यहाँ से जड़ें निकलेंगी। तो तीन नुकसान हो गए, पत्तियों ने अपना काम करना बंद कर दिया, क्राउन रूट से जो रूट निकलती, परमानेंट रूट सिस्टम जो होता है वो नहीं निकल रहा है, यहीं से कल्ले निकलते हैं, वो कल्ले निकलने बंद हो जाएंगे। इस पे मैंने एक पूरा वीडियो बना रखा है, आप देख सकते हैं CRI stage पे इतनी महत्वपूर्ण अवस्था क्यों है, क्यों पानी देना इतना जरूरी है, वो आप देखिए, उस वीडियो को देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा कृषि किसान प्लेलिस्ट में।
तो ये पौधा का पीलापन तो हुआ हुआ, जड़ें भी रुक गई, कल्ले निकलने भी रुक गए, तो हमारा इसमें बहुत ज्यादा नुकसान होता है। तो अब इससे हम बच कैसे सकते हैं ऐसी अवस्था से? ये अवस्था सामान्यतः आती है भारी मिट्टी में ज्यादा पानी लगाने से, और अगर सामान्य मध्यम मिट्टी है उसमें भी आपने ज्यादा पानी लगा दिया उसमें भी ये समस्या आएगी। तो पहला तो बचने का उपाय है कि यह है कि आपको शुरू में बहुत पानी नहीं लगाना है। होता है क्या है कि खेत में हम पानी छोड़ देते हैं ट्यूबवेल से किसी से, पानी रात भर भरता रहता है खेत में, और वो इतना पानी भर जाता है कि पौधे डूब तक जाते हैं, गेहूं के पौधे डूब जाते हैं, पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो आपको ये काम नहीं करना है। तो पानी आपको कम गहरा लगाना है, बहुत अधिक गहरा पानी नहीं लगाना है। फिर आपको खेत में क्या करना है, आपको खेत को छोटी-छोटी क्यारियों में बांट लेना है। इस तरह की क्यारियां बना लीजिए, इस यहाँ से बीच में चैनल दीजिए, यहाँ से पानी दीजिए, इस तरह से बनाइए, यहाँ से पानी के इससे खेत में दीजिए, इससे इसमें दीजिए, पानी यहाँ आएगा इसके इसमें दीजिए, इसका इसमें दीजिए, पानी इधर से आएगा इसका इधर दीजिए, इसका इधर दीजिए। इसी तरह से इन दो के बीच में यहाँ एक चैनल बनाइए, पानी यहाँ दीजिए, इससे और इससे दीजिए, फिर पानी इधर आगे बढ़ेगा, इस क्यारी में दीजिए, इस क्यारी में दीजिए, मतलब क्यारी विधि से आपको पानी देना है। तो अगर भारी मिट्टी है तो आप एक एकड़ में आठ से दस क्यारी बना लीजिए, और हल्की मिट्टी है तो उसकी संख्या दुगनी कर दीजिए, मतलब सोलह, सत्रह, अट्ठारह क्यारी बना लीजिए। तो भारी मिट्टी में आपको कम क्यारी बनानी है ताकि जैसे जल्दी भर जाएगा खेत। हल जब भारी मिट्टी होती है पानी का नीचे जाने का, जिसे हम बोलते हैं इन्फिल्ट्रेशन, इन्फिल्ट्रेशन रेट कम होता है, तो ये जो है पानी खेत में आगे को दौड़ेगा, धीरे धीरे नीचे जाएगा। तो इसलिए क्यारी आप जो है आठ से दस क्यारी पर्याप्त है। हल्की मिट्टी में क्या होता है, पानी वहीं चलता चला जाता है, आगे को नहीं बढ़ता है, गहराई में जाता है। तो अब आपको क्या करना है, क्यारियां और बढ़ानी पड़ेंगी, क्यारी की संख्या डबल कर दीजिए, क्योंकि आपको भरने में वहां समय लगेगा। तो एक तो यह है कि आपको पानी बहुत ज्यादा नहीं देना है, क्यारी विधि से देना है। ये भारी मिट्टी की समस्या है तो इसमें आप जैविक पदार्थ, जीवांश पदार्थ और मैटर वगैरह प्रयोग करते रहिए ताकि इसकी संरचना अच्छी रहे। ये काम शुरू में ही आपको करना होगा, शुरू से ही आपको गोबर की खाद, कंपोस्ट वगैरह डालना है ताकि मिट्टी भुरभुरी रहे, उसके अंदर वायु का संचार बना रहे। तो ये काम तो शुरू में करना है। सिंचाई के समय आपको पानी ज़्यादा नहीं देना है, क्यारी विधि से देना है। और जब भारी मिट्टी है तो मैंने बताया आठ से दस क्यारी एक एकड़ बना लीजिए। अगर हल्की वाली मिट्टी है तो आपको क्यारियां ज़्यादा बनानी पड़ेंगी क्योंकि पानी आगे नहीं बढ़ पाता हल्की मिट्टी में। तो ये तरीका है। फिर पौधे पीले पड़ गए हैं, पानी हो ही गया है और पीले पड़ गए हैं, अब क्या करना है? तो देखिए अब पानी को उड़ने का आपको इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि गेहूं में एक जो पंक्ति से पंक्ति की दूरी होती है बहुत कम होती है, बीस सेंटीमीटर या साढ़े बाईस सेंटीमीटर होती है। तो उसमें हम कुछ इंप्लीमेंट चला नहीं सकते हैं, मिट्टी को खोल नहीं सकते हैं ताकि पानी उड़े। तो आप अब हमको इंतजार करना पड़ेगा पानी धीरे धीरे उड़े। अब पौधे का पीलापन हमें कम करना है तो इसके लिए आप यूरिया का प्रयोग करिए और जो यूरिया नाइट्रोजन दीजिए, क्योंकि नाइट्रोजन की सबसे ज़्यादा कमी हो जाती है। नाइट्रोजन जैसे ही मिलेगा पत्तियां हरी हो जाएंगी, प्रकाश संश्लेषण करेंगी, पौधे की वृद्धि हो जाएगी। जैसी पौधे की वृद्धि होगी, पत्तियां बनेंगी, तो इनकी पानी की आवश्यकता ज़्यादा होगी और ये फिर पानी को लेना शुरू कर देगी, क्योंकि पानी की आवश्यकता बढ़ गई है अब पौधे की, जब नाइट्रोजन डालेंगे उसके बाद। तो आप कितना कीजिए, करीब 20 किलोग्राम यूरिया प्रति एकड़ डाल दीजिए। पौधे छोटे रहते हैं उस समय, ज़्यादा डालेंगे तो जलने का भी डर है। तो 15 से 20 किलोग्राम यूरिया पर्याप्त रहेगी प्रति एकड़, आप डाल दीजिए तो ये पौधों की वृद्धि भी होगी और आप पीलापन इसमें कम हो जाएगा। तो कोशिश ये कीजिए आप गहरा पानी ना लगाएं पहली अवस्था में, जब आप सिंचाई कर रहे हैं तो हल्का पानी लगाएं, क्यारी विधि से लगाएं, और अगर पौधे पीले पड़ गए हैं तो यूरिया का प्रयोग करें, इससे पौधा रिकवर हो जाएगा, पत्तियां हरी हो जाएंगी और फसल अपना भरपूर जो है उसमें कल्ले निकलेंगे, अच्छी फसल होगी, अच्छी बालियां आएंगी और उपज भी अच्छी मिलेगी। तो इसी प्रकार की चर्चा के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट में लेक्चर्स को देखिए, और भी बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं, उसमें भी आप लेक्चर्स देख सकते हैं जो एग्रीकल्चर के कोर्सेज से रिलेटेड हैं, एग्रीकल्चर की उसमें बहुत इंफॉर्मेशन है, तो आप दूसरी प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे इस प्रयास में मेरी सहायता कीजिए कि किसानों तक सही जानकारी पहुंचे। इसके लिए आप इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सही जानकारी मिल सके और वो अपना खेती में लाभ ले सकें। धन्यवाद।